हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? फ्रेंड्स, आशा करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आप सब यह तो जानते ही हैं कि धनवान बनने के लिए माँ लक्ष्मी की कृपा बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए घर को साफ़ सुथरा रखा जाता है, यह भी आप जानते हैं। आज मैं आपको कुछ और भी बातें बताने वाली हूँ। दानी और उदार व्यक्ति को कभी भी धन का अभाव नहीं रहता है, इसीलिए अपनी सामर्थ्य के अनुसार दान करते रहें। बुजुर्ग महिलाओं की इज्जत करें, पैसा पद का गुरूर ना करें। धनवान बनने के लिए व्यवहार और वाणी में नरमी होनी चाहिए, किसी से कठोर ना बोलें। रात को झूठे बर्तन किचन में ना रखें, बेवजह के खर्चों पर रोक लगाएं। बिस्तर पर बैठकर भोजन कभी भी ना करें। अगर मजबूरी है, बीमार हैं तो आप खा सकते हैं, अदरवाइज़ आप इसको अवॉइड करें तो ज़्यादा अच्छा होगा। हमेशा साफ धुले हुए कपड़े पहने, इससे आपका शुक्र बलवान होता है, धन में वृद्धि होती है। क्रोध, आलस, घमंड ये व्यक्ति की सफलता की राह में रोड़ा है। इससे दूरी बनाने वालों को धन के साथ सुख भी मिलता है। रोजाना गाय को ताज़ी रोटी खिलाएं, इससे देवी लक्ष्मी की कृपा होती है और घर में लक्ष्मी का वास होता है। बेसहारा व्यक्ति गरीब को अपने हित के लिए परेशान ना करे। धर्म के रास्ते पर चलकर ही जो कमाई मिले उसी से संपन्नता आती है। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तो।